नमस्कार, मैं डॉक्टर vipinbansal vastu consultant. आज फिर मैं आपको दुकान के बारे में, शॉप के बारे में, Showroom के बारे में बताना चाहूँगा। आपकी दुकान, आपका Showroom किसी भी चीज़ का है, यानी आप अपनी दुकान में, अपने Showroom में जो भी काम करते हैं, जो भी आइटम सेल करते हैं, और आपकी दुकान, आपका Showroom South-East Facing यानी दक्षिण पूर्वमुखी है, यानी डायगोनल है, विदिशा vastu की है, तो आपको अपने यहाँ फ्रंट में vastushastra के अनुसार किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आपका काम हमेशा ही अच्छा चले, आपके यहाँ हमेशा ही बरकत हो। आप अपनी नई दुकान बनाने जा रहे हैं, नया Showroom बनाने जा रहे हैं, या आपका Showroom पहले से बना हुआ है और कहीं ना कहीं आपको दिक्कत आ रही है, आपका वर्क अच्छा नहीं चल रहा है, तो आप मेरी इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। मैं इसमें बहुत सारे ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिसे आप सुनकर समझकर अपने यहाँ बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपने करना क्या है, आपकी दुकान फ्रंट में यानी South-East Facing है तो आपकी दुकान के बाहर, आपके Showroom के बाहर का जो एरिया है वो हमेशा ही नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा होना चाहिए। सड़क उबड़ खाबड़ है, ऊंची नीची है, अप एंड डाउन है, तो उसे आपने स्मूथ कराना है। आपके यहाँ फ्रंट के भाग में इलेक्ट्रिक पोल लगा हुआ है या ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो आपको क्या सावधानी बरतनी है। सबसे पहले तो ये देखिए कि आपके यहाँ ईस्ट में यानी ईस्ट कॉर्नर में यहाँ पर इलेक्ट्रिक पोल लगा हुआ है या ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो आपने क्या काम करना है। सबसे पहले तो इसके चारों तरफ यानी ट्रांसफार्मर है या इलेक्ट्रिक पोल है तो इसके चारों तरफ का एरिया हमेशा ही नीट एंड क्लीन करना है। जो पोल है उस पोल के ऊपर आप 5 से 6 फुट 7 फुट के करीब जहाँ तक हाथ कंफर्टेबली जाता है पेंट करवाना है। पेंट कौन से कलर का कराना है, ग्रीन कलर का या येलो कलर का पेंट आपने यहाँ पर जो ईस्ट कॉर्नर में आपके यहाँ पोल लगा है या ट्रांसफार्मर लगा है तो ये पेंट आपने अपने यहाँ पर करवाना है। यदि आपके यहाँ साउथ में यानी इस कॉर्नर में इलेक्ट्रिक पोल लगा हुआ है या ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो आपने यहाँ पर जो पेंट कराना है वो रेड कलर का पेंट करवाना है। ऐसा करने से मेरा अपना मानना है कि आपके यहाँ आपका काम अच्छा होता चला जाएगा, आपके यहाँ बरकत होती चली जाएगी। आपके यहाँ फ्रंट में नाली बनी हुई है, क्योंकि बहुत सारी दुकानें ऐसी होती है जिसमें फ्रंट के भाग में नाली बनी हुई होती है और उसके ऊपर पत्थर लगे होते हैं। देखने में आता है कि जब पत्थर लगाते हैं तो उनके बीच में गैप भी मिलता है।
आपने अपने यहाँ फ्रंट के भाग में जो पत्थरों के बीच में गैप है, उस गैप को अच्छे तरीके से भराना है और एक लेवल पर आपने वहाँ पर पत्थर लगवाने हैं। ऐसा करने से भी आपके यहाँ बरकत जरूर होगी। आपके यहाँ जो फ्रंट में शटर लगा हुआ है, शटर के ऊपर जो पेंट होना चाहिए ग्रीन कलर या रेडिश ब्राउन कलर होना चाहिए। आपने अपने यहाँ जो बोर्ड लगाना, जो होर्डिंग लगानी है, उसके अंदर जो कलर होने चाहिए वो कलर आपके यहाँ green colour, light brown colour, reddish brown colour, red colour, cherry colour इस्तेमाल करेंगे। इन कलर्स का आप बोर्ड बनाएंगे तो मेरा अपना मानना है कि आपके यहाँ आपकी सेल अच्छी हो जाएगी, आपका काम हमेशा ही बढ़िया चलेगा। आपने अपने यहाँ अपनी इस दुकान में इलेक्ट्रिक मीटर कहाँ लगाना है? इलेक्ट्रिक मीटर आप अपने यहाँ पर साउथ कॉर्नर में, इस जोन में आप अपने यहाँ पर इलेक्ट्रिक मीटर लगा सकते हैं। और यहीं पर साउथ कॉर्नर में आप इन्वर्टर भी रख सकते हैं, स्टेबलाइज़र भी लगा सकते हैं। आपने अपने यहाँ एसी का आउटडोर लगाना है तो वो आउटडोर भी आपने इसी जोन में लगाना चाहिए। ऐसा करने से आपका काम हमेशा ही अच्छा रहेगा। ये जो मैंने जानकारी दी है ये वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी आपको दी है। मेरे द्वारा हर एक वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप अपने यहाँ पर बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मैंने अपने इस कॉन्सेप्ट को जो सीखा है अपने पिताजी के साथ रहकर प्रैक्टिकल सीखा है और हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो उसे पढ़कर सीखा है। हमारे पिताजी ने इस पुस्तक को छपवाकर समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया। आप वास्तुशास्त्र में रुचि रखते हैं या आप अपनी नई दुकान बनाने जा रहे हैं या अपनी कोई भी नई building बनाने जा रहे हैं, चाहे आपका अपना घर है, चाहे आपका अपना फैक्ट्री है, चाहे Showroom है, चाहे दुकान है, चाहे स्कूल बना रहे हैं, चाहे हॉस्पिटल बना रहे हैं, तो भी आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी building को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी, क्योंकि हमारी यह पुस्तक बिल्कुल सिंपल सरल हिंदी भाषा में लिखी गई है, जिसे आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं और समझकर अपने यहाँ बदलाव करके अपनी जगह को वास्तु दोष मुक्त बना सकते हैं। मैंने अपने YouTube चैनल पर 500 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी इन सभी वीडियो को देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ Site Visit के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो Site Visit के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी, पेड रहेंगी।
आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।